जय हिंद फ्रेंड्स, चलो आज हम लोग पता करते हैं कि chatgpt बता पाएगा कि राम कौन थे कि नहीं। इस पर हम लोग पता करेंगे। chatgpt को हम लोग, आप लोगों ने ओपन भी किया होगा, तो हम लोग सबसे पहले जाएँगे गूगल पे और यहाँ पे सर्च करेंगे chatgpt के बारे में। यहाँ पे मैंने पहले से ही लॉगिन कर रखा है, ओपन Ai के अंदर आ जाएगा। यहाँ पे जब आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे देखो लिखा रहेगा ट्राई जीपीटी। अगर आपने इसको लॉगिन नहीं किया है तो ये काम नहीं करेगा, तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा इसमें एंट्री करने के लिए। एंट्री करने के बाद जब आप chatgpt में जाओगे तो यहाँ पे आप सबसे नीचे सेंड मैसेजेस लिखा रहेगा, यहाँ पे लिखोगे हु इज़ रामा लिखना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आपने र, रा, सिर्फ आर ए एम लिखा तब देखो क्या आता है। आपको कुछ सेकंड्स वेट करना होगा क्योंकि chatgpt कुछ समय लेता है जब तक कि उस चीज़ को सर्च करता है। अब यहाँ पे तो देखो Ram can refer multiple things, individuals, here are few possibilities. यहाँ पे देखो chatgpt स्मार्ट है, अगर आप गूगल पे आर ए एम सर्च करते तो रैम आता, लेकिन यहाँ पे chatgpt ने बोला कि in Hindu mythology Ram is the central character in the ancient Hindu epic. मतलब हिंदू मैथोलॉजी में राम क्या है, एक महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं और उनको उनको भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। Ram is portrayed as a righteous prince and symbol of virtue and known is courage. उनके साहस के लिए उनको जाना जाता है। ठीक है, रामायण के बारे में बता दिया। दूसरा इसने रैम के, राम के वर्ड को लिया इसने रैंडम एक्सेस मेमोरी। तीसरा इसने लिया है कि in any context personal name, किसी का नाम भी हो सकता है, राम, रामचरण, रामकृष्ण, रमेश, इस तरह से नाम भी हो सकता है। तो chatgpt इस तरह से इसने सोचा। लेकिन अगर राम के बारे में, सिर्फ राम के बारे में सोचना तो हमें सर्च करना पड़ेगा हु इज़ रामा, रामा लिखना पड़ेगा, तब जा कर के इससे समझ में आएगा शायद। देखते हैं, Rama is law also known as, ये देखो समझ में आ गया इसे, क्योंकि एग्जैक्ट हमें लिखना पड़ेगा। Rama is also known as Lord Rama is a prominent figure of Hindu mythology and central character of epic Ramayana. Ram जो है ना, वो भगवान राम इनको बोला जाता है और ये रामायण के एक महत्वपूर्ण किरदार हैं और इनको भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है और इन्होंने हिंदू धर्म के प्रिंसिपल्स को फॉलो किया। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान बोला जाता है। According to Ramayana, Ram was born and eldest son of Dasharath के सबसे बड़े पुत्र थे। हम लोग जानते हैं उनकी पत्नी का नाम सीता था और उनके भाई का नाम लक्ष्मण था। इसे इतना ही पता है, बाकी तुलसीदास या अन्य चीज़ों के बारे में इसने नहीं लिखा क्योंकि, और राम के बारे में और भी चीज़ें जो इसमें भरी जानी चाहिए थी इसने नहीं लिखा। लेकिन चलो इतना ही लिखा, इतना ही काफ़ी है। <laughs> और लेकिन हमें रामा सर्च करना पड़ेगा, राम सर्च करने पे सिर्फ इतना ही हमें पता चलेगा और वो कंफ्यूज रहेगा कि रैम बोल रहे हैं या राम बोल रहे हैं। सो आपको अच्छा लगा होगा ये। Thank you very much.